दोस्तों, एक कहावत है, जब बदलाव की हवा चलती है तो कुछ दिए बुझ जाते हैं, लेकिन कुछ मशाल बनकर जल उठते हैं, और कुछ ऐसा ही हो रहा है आज के वैश्विक आर्थिक परिदृश्य में। BRICS शिखर सम्मेलन में पीएम मोदी का मास्टर स्ट्रोक इस कहावत को साकार करता दिख रहा है। भारत द्वारा विकसित यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस UPI, जो कि भारत की एक बड़ी सफलता की कहानी है, अब दुनिया के सामने अपनी पहचान बना रहा है। पीएम मोदी ने इस बैठक में न सिर्फ UPI का जिक्र किया, बल्कि यह भी बताया कि कैसे भारत ने यूएई के साथ इसका सफलतापूर्वक प्रयोग किया है। अब सवाल यह है कि क्या बाकी BRICS देश भी इस क्रांति का हिस्सा बनेंगे? पीएम मोदी का यह कदम वैश्विक आर्थिक परिदृश्य को पूरी तरह से हिलाकर रख देने वाला है। जब आप अपना रास्ता खुद बनाते हैं तो दुनिया आपको फॉलो करती है, और यही हो रहा है BRICS के इस महत्वपूर्ण सम्मेलन में। पीएम मोदी ने स्वदेशी करेंसी के लेन देन पर जोर दिया है, जिससे अमेरिकी डॉलर की पकड़ कमजोर की जा सके और BRICS देशों की अर्थव्यवस्थाओं को मजबूती मिल सके। अक्सर कहा जाता है कि वैश्विक व्यापार अमेरिकी डॉलर पर निर्भर है, लेकिन BRICS ने इस धारणा को चुनौती देने का मन बना लिया है। कज़न में हुए इस शिखर सम्मेलन में एक ऐतिहासिक फैसला लिया गया है, जिसका उद्देश्य डॉलर की एकाधिकारिता को समाप्त कर अपने देशों की मुद्राओं को मजबूत करना है। बदलाव तब आता है जब हम पुरानी सोच से आगे बढ़ने का साहस रखते हैं, और BRICS ने इसी सोच को अपनाते हुए स्थानीय मुद्राओं के उपयोग पर जोर दिया है। इस नए दृष्टिकोण से न केवल BRICS देशों की आर्थिक शक्ति बढ़ेगी, बल्कि वे वैश्विक वित्तीय ढांचे में सुधार करके इसे और समावेशी और न्यायपूर्ण भी बना पाएंगे। यह देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले समय में यह पहल कितनी सफल होती है और क्या वास्तव में यह वैश्विक वित्तीय परिदृश्य में बदलाव ला पाएगी। जहां इच्छा होती है, वहां रास्ता भी होता है, और BRICS के इस महत्वपूर्ण फैसले ने वैश्विक शक्ति संतुलन को नया रूप देने की ओर एक बड़ा कदम उठाया है, जिसका उद्देश्य वैश्विक आर्थिक संतुलन को नया आयाम देना है। जब रास्ते मुश्किल हो जाते हैं तो नए रास्ते तलाशने का समय आ जाता है, और BRICS देशों ने इसी सोच के साथ डॉलर के प्रभुत्व को कम करने का ऐलान किया है। अब BRICS देशों ने अपने व्यापार और वित्तीय लेन देन में स्थानीय मुद्राओं के उपयोग को प्राथमिकता देने का फैसला किया है। यह कदम न सिर्फ उभरती और विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को बाहरी आर्थिक झटकों से बचाने के लिए उठाया गया है, बल्कि इन देशों के बीच आर्थिक स्थिरता को और मजबूत करने के लिए भी है।
कज़न डिक्लेरेशन में यह साफ तौर पर कहा गया है कि हम BRICS देशों और उनके व्यापारिक साझेदारों के बीच वित्तीय लेन देन में स्थानीय मुद्राओं के उपयोग का स्वागत करते हैं। इससे न केवल विदेशी दबाव कम होगा, बल्कि अस्थिरता से निपटने में भी मदद मिलेगी। जब हम अपने संसाधनों का उपयोग करते हैं तो हम अपने भविष्य को खुद आकार देते हैं और यही सोच इस पहल के पीछे है। जब रास्ते मुश्किल हो जाते हैं तो नए रास्ते तलाशने का समय आ जाता है और BRICS देशों ने इसी सोच के साथ डॉलर के प्रभुत्व को कम करने का ऐलान किया है। अब BRICS देशों ने अपने व्यापार और वित्तीय लेन देन में स्थानीय मुद्राओं के उपयोग को प्राथमिकता देने का फैसला किया है। यह कदम न सिर्फ उभरती और विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को बाहरी आर्थिक झटकों से बचाने के लिए उठाया गया है, बल्कि इन देशों के बीच आर्थिक स्थिरता को और मजबूत करने सदस्य देशों के बीच लेन देन को सरल और सुगम बनाना है। इसके जरिए व्यापारिक बाधाओं को कम करने की उम्मीद की जा रही है, जिससे BRICS देशों के आपसी व्यापारिक संबंध और भी मजबूत हो सकेंगे। सही दिशा में उठाया गया एक छोटा कदम भविष्य में बड़ी सफलता की नींव रखता है और यह कदम भी उसी दिशा में है। साथ ही न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी, जिसे BRICS देशों ने स्थापित किया है, इस पहल में एक अहम भूमिका निभा रहा है। एनडीबी इन देशों की आर्थिक परियोजनाओं को वित्तीय सहायता प्रदान कर रहा है और सदस्य देशों के बीच सहयोग को और गहरा कर रहा है। यह बैंक आर्थिक विकास और बुनियादी ढांचे को मजबूत करने की दिशा में भी काम कर रहा है, जिससे वैश्विक वित्तीय स्थिरता को बढ़ावा मिल सके। बदलाव का बीज वहीं पनपता है जहां नया दृष्टिकोण हो, और BRICS देशों का यह प्रयास निस्संदेह वैश्विक व्यापारिक परिदृश्य में बदलाव का संकेत है। सवाल यह उठ रहा है कि क्या दुनिया के व्यापारिक लेन देन में डॉलर का दबदबा अब समाप्त होने वाला है? भारत, रूस और चीन जैसे बड़े देशों के नेतृत्व में यह कदम वैश्विक वित्तीय ढांचे को हिलाने की क्षमता रखता है। इस पूरी पहल में भारत, रूस और चीन की भूमिका बेहद महत्वपूर्ण है। इन तीनों देशों ने एक साझा रणनीति तैयार की है, जिसका मुख्य उद्देश्य अपने अपने वित्तीय लेन देन में डॉलर पर निर्भरता को कम करना और स्थानीय मुद्राओं को प्राथमिकता देना है। जब दिशा सही हो तो मंजिल खुद ब खुद करीब आने लगती है और BRICS देशों की यह पहल वैश्विक वित्तीय व्यवस्था में एक सकारात्मक बदलाव की ओर बढ़ती नजर आ रही है।
कज़न डिक्लेरेशन में यह भी स्पष्ट किया गया है कि BRICS देश अब वैश्विक वित्तीय ढांचे में सुधार के लिए प्रतिबद्ध हैं, ताकि इसे और अधिक समावेशी और न्याय संगत बनाया जा सके। स्थानीय मुद्राओं का उपयोग करके ये देश न केवल अपनी आर्थिक स्थिरता को बढ़ावा देंगे, बल्कि वैश्विक आर्थिक परिदृश्य को भी बदलने में सक्षम होंगे। दोस्तों, जैसा कि एक कहावत है, जहां योजना है वहां सफलता अवश्य मिलती है। पीएम मोदी ने जो मास्टर स्ट्रोक खेला है, वह न केवल भारत के UPI को BRICS में एक मजबूती दे रहा है, बल्कि उन देशों के लिए भी एक बड़ा काउंटर तैयार कर रहा है जो अपनी मुद्रा की ताकत के बल पर दुनिया को दबाने की कोशिश करते हैं। BRICS देशों के बीच डिजिटल लेन देन और स्थानीय मुद्राओं में व्यापार को बढ़ावा देने से आर्थिक सहयोग को और सुदृढ़ बनाने की दिशा में यह कदम बहुत महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। भारत द्वारा बनाया गया यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस UPI भारत की एक बहुत बड़ी सफलता की कहानी है, जिसे कई देशों में अपनाया जा चुका है। पिछले वर्ष पीएम मोदी ने यूएई के साथ मिलकर इसे वहां भी लॉन्च किया और अब यह पहल BRICS देशों के बीच सहयोग बढ़ाने की दिशा में एक बड़ा कदम साबित हो सकती है। जब उद्देश्य साफ हो और दिशा सही हो तो सफलता निश्चित होती है और पीएम मोदी का यह कदम डिजिटल लेन देन और स्वदेशी करेंसी को प्राथमिकता देते हुए BRICS की आर्थिक शक्ति को और मजबूत कर रहा है। BRICS देशों का आकार और उनकी आर्थिक शक्ति इतनी बड़ी है कि इससे जी पांच और जी सेवन जैसे शक्तिशाली समूहों के लिए चुनौतियां खड़ी हो रही हैं। यही कारण है कि चाहे रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन हों, चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग हों या भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, सभी का जोर इस बात पर है कि BRICS की आर्थिक ताकत को और आगे बढ़ाया जाए। विविधता हमारी ताकत है और हमारी दोस्ती हमारी शक्ति। यही विश्वास हमें आगे बढ़ा रहा है। तो दोस्तों, आप क्या सोचते हैं? क्या BRICS की यह पहल डॉलर के प्रभुत्व को कम कर पाएगी? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और अगर आपको यह जानकारी उपयोगी लगी हो तो इस video को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी यह ज्ञान प्राप्त हो सके। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन ऑन कर लें। जय महाकाल, जय हिंद।